नमस्कार इस वक्त हम हैं दोर की लक्षमबाई नगर अनाजमेंडी में गेहूं की जो आवक है वो लगातार बढ़ रही है चुकि गेहूं आने का समय है और यही कारण है कि लगातार अलग-अलग जगह से जो गेहूं है वो लक्षमबाई नगर अनाजमेंडी पहुंच रहा आपके बार क्या लग रहा है कि यहों के दाम कहां तक जाएंगे किस तरह कि आवक है कि अच्छी दी कल चारसो पांसो आज दोसो आनी है आप अब जो आपके बजार तेगी रहेंगे मद्दा नहीं होगा तिन यहार से तिस सो गयों विखेगा विखेगा अलग-अलग विराइ त्युक्त करें अलग-अलग राज्यों से किस तरह की डिमांड हमारे पास है और किस तरह की डिमांड हम पूरी करने में सक्षम अपकी बार है चारों तॉलब को डिमांद अच्छी है, पर लिए पस्ट जिए है, और इस साल गिहों के दाम जादा है, क्या कारण रहा अब की दाम जादा होने का? और कहा तत के दाम पहुंचेंगे, क्या संभाव ना लगते हैं? तो यह थे रामलाल जी जो गहूं के व्यापपारी है इस परश तोर पर इनका कहना है कि जो के दाम है वो निरंतर यहां से बढ़ते चले जाएंगे और अपकी बार गहूं के दाम जो है वो लगातार बढ़ते नजर आएंगे इंदोर के लेख्शन बैने अकर आज मंटी से न मनमत के